नमस्कार, मेरा नाम है मनी पांडे और आप देख रहे हैं Bestan Banks. दोस्तों, आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक करने की प्रक्रिया बड़ा ही जटिल प्रक्रिया होता है। ऐसे में अगर आपको अपने मोबाइल नंबर को आधार कार्ड से लिंक करवाना है तो आप कहीं ऑफलाइन आधार सेंटर पे जाते हैं और वहां पर आप लाइन में लग के आप बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करके वहां पर अपने आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक करवाते हैं। ऐसे में मैं अगर आपको बताऊं कि एक ऐसा प्रोसेस है जिससे आप घर बैठे ही आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक कर पाओगे, वो भी बहुत कम समय में, तो आप क्या कहेंगे? इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से घर बैठे आधार कार्ड से मोबाइल नंबर को लिंक कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक करना बहुत ही ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी होता है। क्योंकि अगर आप ऑनलाइन बैंक खाता खोलते हैं और भी बहुत सारे सरकारी योजनाओं का अगर फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको केवाईसी करने के लिए आधार कार्ड से मोबाइल नंबर का लिंक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसे में चलिए अब देख लेते हैं किस तरीके से आपको ऑनलाइन प्रक्रिया करना है आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक करने का। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अगर वीडियो थोड़ा सा भी आपको हेल्प करे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा।
दोस्तों एक्स्ट्रा बैंकिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे दूसरे चैनल Bank Wale Bhaiya को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
दोस्तों, आधार कार्ड से मोबाइल नंबर को लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको आधार कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट UIDAI पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, वहां पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। लिंक में कोई भी अगर दिक्कत आती है तो आपको चले जाना है गूगल पे और सर्च करना है UIDAI। जैसे ही आप ये वर्ड सर्च कीजिएगा, यहाँ पर जो सबसे पहला वाला वेबसाइट आएगा, इसी वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। आप उसी वाले वेबसाइट पे आ जाइएगा जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक करने के लिए ऑनलाइन आपको यहाँ पर सबसे ऊपर की तरफ गेट आधार का एक सेक्शन देखने को मिलेगा। आपको इसी की ओर नज़र डालना है और गेट आधार वाले सेक्शन के अंदर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बुक एन अपॉइंटमेंट। सिंपली आपको बुक एन अपॉइंटमेंट वाले बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप बुक एंड अपॉइंटमेंट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही ऑप्शन से आप जो है यहाँ पर अपने आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको पहला वाला ऑप्शन हर एक जगह पे अवेलेबल नहीं है, इसीलिए आपको दूसरे वाले option proceed to book appointment वाले पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, जैसे ही आप दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर नेक्स्ट पेज जो है लोडिंग होकर के कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर आपसे पूछा जाता है कि अगर आप इंडियन रेसिडेंट है, अगर आपका आप जो है इंडियन है तो आप इंडियन रेसिडेंट पे सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप इंडिया से बाहर रहते हैं तो आप नॉन इंडियन रेसिडेंट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा। दोस्तों, अब यहाँ पर नीचे की तरफ आपसे पूछा जाता है कि आप कौन से मेथड से यहाँ पर लॉगिन करना चाहते हैं। अगर आप मोबाइल नंबर से लॉगिन करना चाहते हैं तो आप मोबाइल नंबर वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा, वरना अगर आप ईमेल आईडी से लॉगिन करना चाहते हैं तो आप ईमेल आईडी वाले ऑप्शन को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट करें, चूँकि हमें मोबाइल नंबर को अपडेट करना है।
तो यहाँ पर हमें करना क्या होगा, इसके लिए हमें यहाँ पर नीचे अब अपना मोबाइल नंबर भर देना होगा। सिंपली इस बॉक्स में क्लिक करेंगे और जो भी आपका मोबाइल नंबर है आप इस बॉक्स में भर देंगे। मोबाइल नंबर को भरने के बाद यहाँ पर आपको कुछ कैप्चास दिख रहे होंगे, कुछ कोड्स दिख रहे होंगे। सेम टू सेम आपको यही कोड आपको इस नीचे वाले बॉक्स में भरना होगा। कोड को भरने के लिए इस बॉक्स पे क्लिक कीजिएगा और जो भी कोड आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे इस बॉक्स में छोटा बड़ा कैपिटल, इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान देना है और सेम टू सेम कोड आपको इस बॉक्स में भर देना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर और इस कोड को भर दीजिएगा। अगर कोड आपको एक बार में समझ में नहीं आता है तो आप इस कोड को चेंज भी कर सकते हैं ट्राई अनदर वाले बटन पर क्लिक करके। अब यहाँ पर क्या करना है, सभी डिटेल्स को आपको भर लेना है। सभी डिटेल्स को भरने के बाद यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी वाले बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप सेंड ओटीपी वाले बटन पे यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। जो भी वो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आए वो ओटीपी आपको इस बॉक्स में भर देना होगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक बॉक्स आपको दिख रहा होगा, इस बॉक्स में आपको भरना होगा। और इसके बाद से यहाँ पर आपको नीचे की तरफ सबमिट ओटीपी एंड प्रोसीड का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। दोस्तों हमारा ये ऑप्शन अभी अवेलेबल इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि हमने ऊपर के ये सारे डिटेल अभी नहीं भरे हैं। फटाफट से हम सभी डिटेल को भरते हैं, ओटीपी मंगाते हैं और उसके बाद नेक्स्ट पेज आपको खुल के दिखाते हैं किस तरीके से आता है। दोस्तों जैसे ही आप ओटीपी को सबमिट कीजिएगा, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको सिंपली बताया जा रहा है कि आपका जो भी डिटेल है वो एक महीने के लिए इस वेबसाइट पर सेव रहेगा। ठीक है, अब यहाँ पर आधार कार्ड से मोबाइल नंबर को अपडेट करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ अपडेट आधार का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली अपडेट आधार वाले बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप अपडेट आधार वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर अब आपको कुछ डिटेल्स यहाँ पर भरने होंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपसे पूछा जाता है सेलेक्ट वेरिफिकेशन टाइप। यहाँ पर आपको कोई सा भी एक वेरिफिकेशन टाइप सेलेक्ट करना होगा। अगर आप डॉक्यूमेंट के आधार पे अपने वेरिफिकेशन कराना चाहते हैं तो आप ऊपर वाले ऑप्शन डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप गार्जियन के आधार पर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप गार्जियन वाले ऑप्शन को, दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों अगर आप 18 साल से ज़्यादा की उम्र के हैं तो आप पहले वाले ऑप्शन डॉक्यूमेंट बेस्ड अपडेट को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप 18 साल से कम हैं तो आप दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर नीचे की तरफ आपसे आपका नाम पूछा जाता है तो सिंपली इस बॉक्स में आपको अपना नाम भरना होगा और नीचे आपके आधार नंबर यहाँ पर पूछा जाता है तो आपका जो भी आधार कार्ड में नंबर है वही आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर आपको भरना होगा और जो नाम आप भरेंगे ऊपर की तरफ वो नाम आपके आधार कार्ड से सेम टू सेम मैचिंग होना चाहिए। इसके बाद नीचे की तरफ यहाँ पर आपसे पूछा जाता है आपका रेसिडेंट टाइप। तो अगर आप इंडियन हैं तो आप इंडियन रेसिडेंट सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप नॉन इंडियन हैं यानी इंडिया से बाहर रहते हैं तो आप दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पर हम इंडियन रेसिडेंट को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद से नीचे हमसे पूछा जाता है कि हम क्या चीज़ें अपडेट करना चाहते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे।
अगर आपको जो भी चीज़ें अपडेट करनी है यहाँ से आप कर सकते हैं। जैसे कि हमें यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को अपडेट करना है तो यहाँ पर मोबाइल नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ईमेल आईडी का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, एड्रेस, बायोमेट्रिक्स, आप यहाँ पर सभी चीज़ों को अपडेट कर सकते हैं। हमें मोबाइल नंबर को अपडेट करना है तो हम मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे हमें एक प्रोसीड का बटन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, इसी प्रोसीड वाले बटन पे हमें क्लिक कर देना है। दोस्तों प्रोसीड के बटन पे क्लिक करने के बाद आपने जो भी डिटेल भरा होगा वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको सेव एंड प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप सेव एंड प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपके सामने कुछ टर्म्स एंड कंडीशन खुल करके आ जाएंगे। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, इस वाले बॉक्स पे आपको टिक करना होगा। टिक करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना होगा। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको एक अपॉइंटमेंट आईडी देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको क्या करना है, ये जो अपॉइंटमेंट का जो नंबर है आपको यहाँ पर नोट करके रख लेना है। दोस्तों अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको एक डाउनलोड रिसिप्ट का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर क्लिक करके आपको एक रिसिप्ट डाउनलोड हो जाएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा, एक रसीद आपके पास डाउनलोड हो जाएगा, उसको डाउनलोड करके आपको रख लेना है। सिंपली आपको क्या करना होगा, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर बुक अपॉइंटमेंट का एक ऑप्शन दिख रहा है, आपको बुक अपॉइंटमेंट वाले बटन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको अपने लोकेशन को अलाउ कर देना होगा, जो भी चीज़ें आपसे मांगी जाएँ यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। हमारा लोकेशन अभी फिलहाल ले नहीं पा रहा है तो हम यहाँ पर अपने लोकेशन को यहाँ पर सेलेक्ट करना। दोस्तों अब आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने नज़दीकी आधार सेंटर को सेलेक्ट करना होगा ताकि यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर को आसानी से लिंक किया जा सके। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर एडवांस सर्च वाले बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको नीचे आना होगा और नीचे की तरफ यहाँ पर आपको अपना राज्य और यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर आपको अपना पोस्ट ऑफिस और नीचे की तरफ यहाँ पर आपको अपना विलेज, टाउन, सिटी, जो भी आपका लोकेशन है यहाँ पर आपको भर देना होगा। दोस्तों लोकेशन को भरने के बाद नीचे की तरफ आपको गेट डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको गेट डिटेल्स वाले बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप गेट डिटेल्स वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना होगा। यहाँ पर आपके आसपास अब आपको नीचे आना होगा। जैसे ही पेज लोडिंग हो जाए, यहाँ पर आपके आसपास जितने भी आधार के इनरोलमेंट सेंटर होंगे उसका लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। हमारे आसपास सिर्फ और सिर्फ एक ही आधार इनरोलमेंट सेंटर है, तो यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ एक ही को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसके लिए आपको क्या करना होगा, आगे का प्रोसेस, आपको यहाँ पर बुक अपॉइंटमेंट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको बुक अपॉइंटमेंट वाले बटन पे क्लिक कर देना होगा। उससे पहले आपको ये एड्रेस नोट करके रख लेना है, जो ये एड्रेस यहाँ पर लिखा हुआ है। हम बुक अपॉइंटमेंट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको एक कैलेंडर खुल करके आ जाएगा। इस कैलेंडर में आपको एक कोई सा भी डेट सेलेक्ट कर लेना होगा। जहाँ पर भी आपको ग्रीन ग्रीन बटन दिख रहा है उस डेट को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उस डेट में ये इनरोलमेंट सेंटर खाली रहता है, तो यहाँ पर कोई सा भी एक डेट सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद से यहाँ पर नीचे आपको आना होगा।
नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको टाइमिंग भी सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। दोस्तों इनमें से जो जिस भी टाइम में आप फ्री हो उस टाइम को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और उसके बाद से डेट को भी आपको उसी तरीके से सेलेक्ट करना है। आप चाहे तो अगले महीने का भी शेड्यूल ले सकते हैं, तो यहाँ पर आप महीने को भी चेंज कर सकते हैं ऊपर से। इसके बाद से ये सभी चीज़ों को सेलेक्ट कीजिएगा और नीचे आपको सबमिट का बटन दिखेगा, आपको सिंपली सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, आपके कंफर्मेशन का एक मैसेज यहाँ पर आपके सामने लोडिंग हो रहा होगा। दोस्तों अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आएगा। यहाँ पर आपने जो भी बुकिंग किया है उन सभी का डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, अब आपका कंफर्मेशन अप्रूव हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हमारा कंफर्मेशन हो चुका है। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपके सामने एक पीडीएफ खुल करके आएगा जो कि आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसे देखने के लिए यहाँ पर आपको ओपन वाले बटन पर क्लिक करना होगा। इसे क्या करना है, आपको इस पीडीएफ को ओपन वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा और इस पीडीएफ को आप डाउनलोड करके रख लीजिएगा और इसका एक प्रिंट आपको निकलवा लेना होगा। ये जो पीडीएफ है मैं एक बार ओपन करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे पीडीएफ ओपन करने का ऑप्शन हमें देखने को मिल जा रहा है। तो इस पीडीएफ को आपको एक प्रिंट निकलवा लेना है और इसके बाद से आपको एक आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी और यहाँ पर एक आपको फ़ोटो, आपको सिंपल जो आपका फ़ोटो है आधार कार्ड में जो भी आप लगाना चाहते हैं वो आपको एक प्रिंट निकलवा लेना है। दोस्तों हमने यहाँ पर जो है आधार कार्ड से मोबाइल नंबर को लिंक करने का सक्सेसफुली अप्लाई अब ऑनलाइन कर दिया है। अब यहाँ पर एक बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको आपने जो भी आधार इनरोलमेंट सेंटर सेलेक्ट किया है, जो भी टाइम सेलेक्ट किया है, जो भी डेट सेलेक्ट किया है, सेम उसी टाइम पे उसी डेट पे आपको जाना होगा और पाँच मिनट के अंदर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। वहाँ पर आपको किसी भी तरीके का लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरीके का टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर चार से पाँच मिनट के अंदर आपका कंप्लीट प्रोसेस हो जाएगा और आपका मोबाइल नंबर भी अपडेट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप आधार कार्ड को ऑनलाइन अपडेट कर पाएंगे, अपने मोबाइल नंबर को इस तरीके से अपडेट कर पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि मैंने सारा प्रोसेस आपको समझा दिया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और इस पर comment करें और हमारे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।